सबसे पहले तो KIWI BROWSER डाउनलोड करिए अपने प्ले स्टोर से। वहाँ पे ब्राउज़र को ओपन करने के बाद सुपर पावर फॉर ट्विटर इस चीज़ को टाइप करिए सर्च बार में और जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा उस पर क्लिक करिए। फर्स्ट ऑप्शन होगा क्रोम गूगल डॉट कॉम का, उस पर क्लिक करते ही साथ आपको एक विंडो ओपन होगी जिसमें टॉप राइट कॉर्नर पे एक ब्लू बटन दिखाई देगा ऐड टू क्रोम का। इस ऐड टू क्रोम के बटन पे क्लिक करिए तो ये अटैचमेंट आपके एक्सटेंशन ऐड हो जाएगा। ओके करिए आगे, फिर तीन डॉट्स पे जाइए, यहाँ एक्सटेंशन होगा वहाँ जाइए। एक्सटेंशंस में खोलेंगे तो सुपर पावर फॉर ट्विटर खुलेगा, उसमें डिटेल्स में जाइए, डिटेल्स को स्क्रॉल डाउन करिए थोड़ा। जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करेंगे एक ऑप्शन दिखेगा एक्सटेंशन ऑप्शंस का, इसको क्लिक करिए। एक्सटेंशन ऑप्शंस खुलते ही साथ आपको ये एक बड़ा सा पेज दिखेगा जिसे आपको स्क्रॉल डाउन करना है जब तक आपको मास रीट्वीट का ऑप्शन नहीं दिख जाता है। तो मास अनफॉलो, मास लाइक ये सब दिखेंगे आपको, बट आपको जाना है मास रीट्वीट पर। तो जैसे यहाँ आ गया है मास रीट्वीट, तो इसमें आपको इंटरवल्स को सेट करना है point four and point eight. Point four से लेके पॉइंट एट सेकेंड्स का इंटरवल आप सेट करिए, लिमिट को 400 कर दीजिए। एंड फिर स्क्रॉल डाउन करने के बाद एक ऑप्शन दिखाई देगा pause minutes when unable to retweet, यहाँ पर जाके पॉइंट फाइव कर दीजिए इसको। इसके बाद फिर से आपको तीन डॉट्स पे जाना है ऊपर की तरफ जो दिए हुए हैं, और आपको न्यू टैब खोलना है। न्यू टैब खोलने के बाद सर्च करना है ट्विटर डॉट कॉम। ट्विटर खुलेगा आपका तो आपको अपनी आईडी को लॉगिन करना है उसके अंदर। मेरी यहाँ पे ऑलरेडी लॉग्ड इन है, तो आपको लॉगिन करने के बाद ऐसा कुछ दिखाई देगा एंड आपको सर्च करना है वो हैशटैग या जो भी टैग है, टैगलाइन है, और उसके टॉप या लेटेस्ट में जाना है, रीट्वीट का बटन दबाना है, रीट्वीट ऑल का, और इस तरीके से multiple 50 retweets at a time आप कर सकते हैं।